उन्हें ने कहां कि अंधेरा कर दो, अरे जीवन में वैसे ही पहले से ही अंधेरा आ चुका है, लोग संकट से घबराये हुए हैं, कल क्या होगा किसको पता नहीं, घर में आनाज नहीं है, आधे भारत के घर में आनाज नहीं है, उसका क्या होगा, उसके बारे में कुछ भी न पर चला कि मैं मुल्ख नहीं हूं मैं दिये नहीं जलाओंगा मैं काम कर रहा हूं लोगों के लिए उम्मीद ये थी आज कि पंतप्रधान ये बोलेंगे के दवाई कम नहीं लेंगे हमारे जो मजदूर है वो भूके पेट नहीं सुएंगे यहां पर जो बीमारी का असर हुए लोग है उनको हम बीमारी से बहार निकालेंगे हम कोई भी आउशद की कोई भी दवाईयों की कमी नहीं होने लेंगे भारत में भूके पेट कोई नहीं सुएगा भारत का गरीब उनका सहारा उनका मायबाप मैं बैठाओं ऐसे स्वयम होद यह अंदेरा आ चुका है लोग संकट से घबराये हुए हैं कल क्या होगा किसको पता नहीं घर में आनाज नहीं है आदे भारत के घर में आनाज नहीं है उसका क्या होगा उसके बारे में कुछ भी नहीं बोले क्या तो बोले अंदेरा कर दो और टॉर्ट चला मुल्क है क्या नहीं जलाओंगा मैं काम कर रहा हूँ लोगों के लिए अगर उस दिये का दो रूपया भी मैं किसी गरीब के घर को देता हूँ तो उसका सहरा बन जाता हूँ मुझे लोगों का सहरा बनना है मैं दिये के तेल से देश की राष्ट्रिय संपत्ति खर्च नहीं करूँगा मुझे देश पचाना है और उसके लिए काम करूँगा बस हुआ हर संकट का भी अगर आप इवेंट बनाना चाओगे तो क्या देश को मुर्क समझते हो मैं मुर्क नहीं है आप अपना सूच दीजिए